Good morning my dear friends. आज की डेट में उत्तराखंड लोक सेवा आयोग हरिद्वार के द्वारा असिस्टेंट प्रोफेसर जो राजकीय महाविद्यालय हैं, चयन 2021 का विज्ञापन जारी कर दिया गया है और ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि है वो 24 दिसंबर है। जैसे कि आप देख सकते हैं, अति महत्वपूर्ण निर्देश हैं, तो कृपया फार्म अप्लाई करने से पूर्व आप जो भी निर्देश हैं उनका भली भांति अध्ययन करें। और इसमें आप जो देख सकते हैं जो वैकेंसीज़ हैं, जो कि रिक्त पदों का विवरण की बात करते हैं, तो हिंदी के लिए कुल 33 पद हैं, 33 हैं। और इसके बाद हम बात करते हैं आपका अंग्रेजी के लिए आपके 52 हैं, आपका संस्कृत के लिए 19 हैं। और जो क्षैतिज आरक्षण है, जो आप इसको देख सकते हैं, आरक्षण का जो प्रोसीजर है इसको देख सकते हैं कि किस तरह से रिजर्वेशन दिया गया है। अर्थशास्त्र के लिए 42 वैकेंसीज़ हैं, राजनीतिक शास्त्र के लिए 24 हैं। और इसके बाद हम नीचे जाते हैं तो आपका इतिहास और समाजशास्त्र को देखते हैं। समाजशास्त्र के लिए आपका 23 है और आपका इतिहास के लिए 24 है, शिक्षा शास्त्र के लिए 4 वैकेंसीज़ हैं, मनोविज्ञान के लिए 2 वैकेंसीज़ है। इसी क्रम में अगर हम नीचे जाते हैं तो देख सकते हैं कि शारीरिक शिक्षा के लिए काफ़ी कम पद हैं, यहाँ पर एक ही वैकेंसी है। दर्शन शास्त्र के लिए एक वैकेंसी है। गृह विज्ञान में वैकेंसीज़ की संख्या थोड़ी सफिशिएंट है और ये 15 वैकेंसीज़ यहाँ पर हैं। इसके बाद हम जाते हैं, थोड़ा नीचे चलते हैं तो आपका भौतिक विज्ञान फिज़िक्स के लिए आपकी वैकेंसीज़ है 36 और आपका केमिस्ट्री के लिए 34 है। आपका जो जूलॉजी है उसके लिए आपका <clears throat> 34 vacancies हैं। तो my dear friends, इस तरह से आप देख सकते हैं कुल जो योग है वो कुल वैकेंसीज़ हैं 455 वैकेंसीज़ का ये विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें आरक्षण का विवरण आप इसको इस प्रकार देख सकते हैं, जहां पर आपका S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस और अनरिजर्व्ड कैटेगरी का जिस तरह से रिजर्वेशन को किया गया है उसको देख सकते हैं। दिव्यांगजन श्रेणी के तहत आरक्षित पदों का विवरण भी आप देख सकते हैं कि दिव्यांग के लिए यहाँ पर S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए जो रिजर्वेशन है किस प्रकार उसको विज्ञापित किया गया है, आप इसको देख सकते हैं। इसके बाद हम सैलरी की बात करते हैं तो आप भली बात इससे परिचित भी होंगे कि आपका जो ग्रेड, जो आपका स्केल है वो आपका पंद्रह छः सौ से थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड यानी कि पंद्रह छः सौ से उनतालीस एक सौ है। और इसके लिए योग्यता की अगर हम बात करते हैं तो a master degree with 55% यानी कि आपका पीजी में आपका 55% होना ज़रूरी है आपका जो जनरल कैटेगरी के लिए। और S C, S T, O B C की बात हम करते हैं एस सी एस टी के लिए, तो उसके लिए आपका 50% आपका मार्क्स होना ज़रूरी है। इसके बाद besides fulfilling all the above qualifications एक candidate must have must have clear the national eligibility test NET आपका एग्ज़ाम पास होना चाहिए, जो कि आपका यूजीसी और सीएसआईआर के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। उससे और उसके बाद आप या फिर आपका स्लेट या सेट जो भी एग्ज़ाम स्टेट लेवल के अकॉर्डिंग जो ऑर्गेनाइज कराया जाता है, वो आपका एग्ज़ाम आपका पास होना ज़रूरी है। और मिनिमम जो स्टैंडर्ड्स है, minimum standards and procedure for award of MPhil PhD degree, जो भी आपका यूजीसी के द्वारा समय समय पर निर्देश जारी किए जाते हैं उनके अकॉर्डिंग आपका जो क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट होना ज़रूरी है। उसके बाद <clears throat> ये आप डिटेल्स जो क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग है आप इसको अच्छे से देख सकते हैं और इसको देखने के बाद ही आप इसको इसको आपको अप्लाई करना है। Criteria for short listing of candidates interview for the post of assistant professor in government degree college. अब जो क्राइटेरिया है जो आपको कैंडिडेट आपको शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उसको आप दे सकते हैं। जो ग्रेजुएशन में है जिसका परसेंटेज 80% या फिर उससे अबव है तो उसको 21 मार्क्स दिया जाएगा यहाँ पर। जिसका 60% और 80 के बीच में है उसको 19 मार्क्स दिया जाएगा। 55% 60% के बीच में है 16 मार्क्स दिया जाएगा। 45 to and less than 55% उसको 10 मार्क्स दिया जाएगा। तो आप इसी तरह से आपका पीजी लेवल, ग्रेजुएशन, एमफिल और पीएचडी में जो स्कोर जो आपको दिया जाएगा उसके अकॉर्डिंग आपका नेट में, आपका स्लेट में जो भी मार्क्स हैं, जो भी आपका पास एग्ज़ाम है उसके अकॉर्डिंग डिफरेंट आपको मार्क्स यहाँ पर प्रोवाइड कराए गए हैं। और टोटल ये 100 मार्क्स का है आपका, टोटल 100 मार्क्स का है। तो आउट ऑफ 100 जितना भी आप मार्क्स लेते हैं तो आप का उसका उसके अकॉर्डिंग आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और तब आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। तो आप इस इन चीज़ों का आप देख सकते हैं। तो my dear friends, उसके बाद हम नीचे जाते हैं तो नोट है आपका यहाँ पर MPhil plus PhD maximum 25 marks और JRF NET SET maximum आपका 10 मार्क्स, यानी कि एमफिल पीएचडी को मिला करके आपका मैक्सिमम 25 मार्क्स है, उससे ऊपर आपको मार्किंग नहीं किया जाएगा। और नेट सेट के लिए आपका मैक्सिमम 10 मार्क्स है। तो यहाँ मैक्सिमम और मिनिमम का क्राइटेरिया भी आपको दिया गया है। Number of candidates to be called for interview shall be decided by the commission. Commission के द्वारा इसका डिसाइड किया जाएगा कि इंटरव्यू के लिए कितना कॉल, uh, कितने बच्चों को कॉल किया जाना है। तो my dear friends, जो भी इन, uh, जो, uh, जो भी इन योग्यताओं को पूरा करते हैं, जो भी असिस्टेंट प्रोफेसर डिग्री कॉलेजेस में राजकीय जो महाविद्यालय वहाँ पर बनने की इच्छा रखते हैं तो वो लोग इसके लिए अप्लाई करें और निश्चित रूप से आप, आप सिलेक्शन आपका हो, ऐसी मेरी शुभकामनाएं आपके लिए। तो my dear friends, मेरी वीडियो देखने के लिए thanks और बाकी आप इन्फॉर्मेशन मैं आपको लिंक यहाँ पर अपनी वीडियो के नीचे आपका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से देख करके आप पूरे विज्ञापन को अच्छे से स्टडी कर सकते हैं और विज्ञापन को अच्छे से स्टडी करने के बाद ही आप इसके लिए अप्लाई करें। तो my dear friends, regular updates प्राप्त करने के लिए आप मेरे इस चैनल को शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य करें, जिससे कि निरंतर जो अपडेट्स आयोग के द्वारा या फिर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा जो आती रहती हैं उनको मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर आ सकूँ और अपनी इस वीडियो को अच्छा बनाने की मैं कोशिश करता रहूँ। तो thanks for watching my videos.